तो फ्रेंट्स आज किस वीडियों हम लोग बात करेंगे टॉप फाइड डॉडु डॉडु के इसे मुवमेंट जहां पर हमारे भारत देश और भारतिया रुष्टर को अक्मानित किया गया तो फ्रेंट्स में आपको बता जातो हमारा उतेश आपको सिर्फ सचाई पहुचाना है ना कि आपके भावनाओं को ठेस पहुचाना है हम लोग सिर्फ आपके सामने सचाई दिखा रहे हैं ना कि आपके भावनाओं को ठेस पहुचा रहे हैं वैसे तो हम जानते है WWE scripted होता है जो भी WWE में दिखाया जाता है वो पहले से हित्य होता है और आज हम बात करेंगे WWE के पाच ऐसे moments के बारे में जहां पर भारत देश और भारतिय फ्रसलर का आख्मान किया गया तो इस वीडियो का इंटेक देखें तो चली वीडियो शुरू करते हैं लेकिन उससे पहला अभी तक अपने में चानल को सब्सक्राइब ने करें तो निक काम ज़रू करते हैं और बैल आइकन को ज़रू दपाएं नमबर एकपर आते हैं टायगर अलिश सिंगग और स्ट्व ब्लेक मैन के बीच मैश देखने को मिला ता जहां पर स्ट्व ब्लेक मैन हाड कोर चैंपिन थे और उन्हें अपना टाइटल डिफेंड केया था इस मैश के अंदर पर इस मैश के अंदर यह और यह होता है, मैं टाइगर अली सिंग की पगड़ी उतार कर फेक देता है और आपको पता है पगड़ी हमारे भारतियों संस्कृति में काफी बड़ी मानी जाती है तो कि सिक्क धर्मों में भी काफी बड़ी मानी जाती है बारतियों संस्कृति में पगड़ी को काफी बड़ा माना जाता है टाइगर अली सिंग ने वो पगड़ी नहीं उतार के काफी अक्मानित किया था पर इस मैच को टाइगर अली सिंग ने सिर्फ टीम नट के अंदर हा रहा और स्टीव ब्लैक मैन ने इस मैच को जीत लिया और मैच इतने के बाद वो पकड़ी उन्होंने पैनली स्टीव ब्लैक मैन ने और ये काफी बड़ा अकमान किया था टाइगर आली सिंग ने भारतिय पकड़ी का नमबर दो ग्रेट खली हम मानता है कि ग्रेट खली कितने बड़े सूपस्टार है इन्होंने हमारे भारत का नाम काफी उच्छा किया पर चीजे तो तब बदली जबी खली पंजाबी नाइट मेर से पंजाबी प्लेबॉय बने तो ये काफी ज़्यादा शर्म नाकता क्योंकि एक टॉमिनेटिंग सूपस्टार एक पंजाबी नाइट मेर से पंजाबी प्लेबॉय बना पर उसके बाद हमें मंडे नैटरों के सेग्मेंट के दोरान जबी विक्की गोररी का मैच होता है एजली के साथ वो बैक्स्टेज विकी गोररों वाम अप कर रही होती है और तब अपनी गर्दन नीचे करके वहां से चले जाते हैं और यह काफी जादा ओक्वर्ड और काफी अजीब सा सेग्मेंट है इतने बड़े सूपस्टार को अभी इस तरह कैसे सेग्मेंट डेना तो मुझे काफी जादा ठीक नहीं लगा क्योंकि एक बड़ा डॉमिनेटिंग एक चोक दो मैं 2011 में हमें देखने को मिला मंडे नैटरों के एपीसोड में दो रॉक की बर्टेप पार्टी और उसके अंदर कई सूपस्टार मुझे थे और वह दो रॉक को बदाई दे रहे थे और स्वेगमेंट के दोरान हमें होर्स्वोगल एंड ग्रेट खली भी आते ह में नजर आए पहले तो हॉर्स्वोगन आये उसके बाद ग्रेट खली आये लेकिन एक परी वाले कॉस्ट्यम में और यह काफी ज्यादा शौक था क्योंकि कहा एक मॉंस्टर सूपस्टार एक बना परी हाला कि यह स्क्रिप्टेट था लेकिन यहां पर काफी सूपस्टार ग्रेट खली का मजाक उड़ा रहे थे जो भी हो लेकिन ग्रेट खली ने इस सिट्वेशन के लिए माना भी कर सकते थे लेकिन यह डबलो डबली के प्लान के इस साब से डबलो सूपस्टार को चलना भी पड़ता है मुझे चीज बुरी यह लेकिन ग्रेट खली इतने स्टर होके उन्हें एक परीवला कॉस्टम दिया तो मुझे काफी ज्यादा बुरा लगा क्योंकि खली देसे सूपस्टार को इतना बड़ा मुमिंट अब मिल चुका है डबलो डबली से जो भी काफी बढ़िया रहा है काफी कुछ किया हुए ग्रेट खली ने डबलो डबल हो जाओ जाहा पर ग्रेट खली रिग के अंदर भीख्षओ और मामलों को थंडा करने के लिए फंडित को बलाथय और खली पंडित को बोलते हैं जो महात्मां गांदि ने समझाया है uwवह बिक शो को समझाओ तो वहां से प्भी क्क्षओ आ जाता है और वहां पर खली बिक् पी ले ये मात्मा गण्दी का मूत नहीं है और वीक्षों पी ले ते उसके बाद angels भी बिरक्षों को एक मुर्गा देते और कहते है कि कि इसे चप भी तुम्हें भूग लगे जी कि फूर्त खोले ना और इसके बाद घली केया कियता है यह लास्ट गिफ्ट तुम्हारा और वहाँ पर खली विखिशो को एग बक्री देते हैं जो इसे हम गोट कहते हैं और खली ये कहते है कि इस बक्री से महात्मा गांदी दूद पिया करते थे इसे स्पेशली में तुम्हारे लिए इंडिया से मंगाया हूँ उसके बाद बिक्षो को कुछ समझ नहीं आथा बिक्षो को एक तरह से बिक्षो हाथ भी मिलातें खली से लेकिन बिक्षो को ये चीज आची नहीं लगी बिक्षो खली को एक नौक उट पंच मारकर वहां से चले जाते हैं और मुझे ये चीज समझ मनें कि बार-बार इस सेग्मेंट में महात्मा कांदी का नाम लेना मुझे कुछ ठीक ने लगा बले ही ये चीज़ स्क्रिप्टेट हो लेकिन खली इस चीज़ के लिए साफ साफ माना भी कर सकते थे क्योंकि ये ऐसे चीज़े किसी को भी अच्छी नहीं लगेगी और ये भारत का काफी ज़्यादा अखमान है नमबर एक इंडियन फ्लेक का अखमान फ्रेंड्स देश कोई भी हो पर उस देश के वासी अपने जंडे से काफी ज़्यादा लगाव रखते हैं और अपने देश से भी और किसी भी देश के जंडे का काफी जादा महत्वप पूर्ण होता है जंडा किसी भी देश के लिए काफी जादा बढ़ा होता है और हम सब इंडियन्स के लिए हमारा तिरंगा काफी जादा बढ़ा है वो हमारे दिल में रहता है साल 1999 में टाइगर अली सिंग रिंग में इंडियन फ्लैग लेकर आता है और यह बात रोट टू रिसल मिनिया 15 की बात है और यहाँ पर टाइगर अली सिंग एक हील के रूप में हमें देखने को मिले थे पर टाइगर अली सिंग के हील तो वहाँ से उन्हें काफी ज़्यादा बू मिल रही थी और काफी ज़्यादा लोग उन्हें पसंद नहीं कर रहे थे Tiger Ali Singh Americans की अक्मान कर रहे थे और कह रहे थे कि Tiger Ali Singh कह रहे थे कि तुम Americans सिर्फ उसे पैसे के पीछे बागते हो उसके बाद Tiger Ali Singh को और भी जादा hate मिलने लगे थी क्राउड के तरफ से Tiger Ali Singh कहता है कि रिंग में पड़े हुए American flag को जो भी रिंग में आकर नाक पोचेगा उसे 500 डॉलर दिये जाएंगे और यहाँ पर डेबिट होने वाला था कर्ट एंगल का इसलिए टाइकर अली सिंग ने निशाना साधा कर्ट एंगल को और उन्हें रिंग में बुलाया और 500 के जगा पर 2000 डॉलर देने लगे और कर्ट एं यहाँ पर अमेरिकां फ्लाग उठा लेते और अपने नाक यह बस रखते लेकिन जैसे ही टाइकर जिंग पलट तो यह इंडियन फ्लाग उठा कर वह अपना नाक साफ करते हैं और वहाँ कर्ट एंगल ने अपने तिरंगे का अकमान किया था और अपने तिरंगे से नाक क्या और आपर कर्ट अंगल का डेविट होना था तो ठील को बीट इस इंग को वा पर स्टौंग दिखा गया Jake कंगल है उसे और फेखरी पैसे को प्रेसे के बार में कुछ बहुंटर है बहुत और टाइगर अली सिंग बहुत थी अज़िब किसम का आदमी था जिसे डबल डबली में आज भी कोई पसंद नहीं करता तो फ्रेंटस ये ते से पाच मुमेंट जहां पर डबल डबली ने इंडियन व्रसलर और इंडिया का अकमान किया था अगर आपने वीडियो पूरी सब्सक्राइब करके बैल आकन को दबाए और इंस्टाइब पर बातशेट कर सकते हैं लिंग इस डिस्क्रिप्शन बॉक्स अब तेकल इतना गुडबान टेक क्यार